जय हिंद दोस्तों। तो दोस्तों चैप्टर नंबर 18 आज देखने वाले हैं Sanjeev Verma Indian economy book को। तो दोस्तों चैप्टर का नाम है insolvency bankruptcy and wage code. तो दोस्तों लेक्चर की पीडीएफ के लिए मेरी एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। एप्लीकेशन का नाम है pratyusha current affairs. दोस्तों लिमिटेड वीडियो आज आपको यूट्यूब पर मिलेगी और कंप्लीट यानी कि फुल वीडियो का एक्सेस के लिए आज से आपको मेरी एप्लीकेशन पर मिलेंगी, ठीक है। तो आज लास्ट डे है, कूपन कोड को यूज़ कर लेना, इको दिवाली 29, मात्र उनतीस रुपये में आपको ऑफर मिलेगा, ठीक है। पूरी वीडियो सीरीज़ मिलेगी संजीव वर्मा इकोनॉमी बुक की और यहाँ पर हैंड रिटन नोट्स मिलेंगे। तो दोस्तों कंटिन्यू करते हैं। तो देखो एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं इस चैप्टर में क्या बताया गया है। पहले कहता है एग्जिट पॉलिसी और उसका रेलिवेंस क्या है। हमने दोस्तों पहले देखो 1947 में इंडिया आज़ाद हो जाता है, हमने देखा इंडिया कैसे गरीब था, पॉवर्टी थी बहुत ज़्यादा। फिर 1991 में दोस्तों लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन यानी कि एलपीजी रिफॉर्म्स वगैरह लिए। तो धीरे धीरे इंडिया में क्या है, बाहर से एफडीआई वगैरह आने लगी, तो इंडिया में कंपनियां खुलने लगी। तो जब कंपनियों को पैसे मिले सरकार की तरफ से, बैंकों की तरफ से, तो वो धीरे धीरे क्या है, कुछ अच्छे थे जो चुका पाए टाइम पर, कुछ नहीं चुका पाए, वो इंसॉल्वेंट हो गए, बैंकरप्ट हो गए। इंडिया में प्रोडक्शन के लिए क्या चाहिए, लेबर चाहिए। तो लेबर से रिलेटेड यहाँ पर कुछ लॉज हैं, यहाँ पर कितनी वेजेस मिलनी चाहिए, क्या लेबर में रिफॉर्म्स आने चाहिए। तो इस तरीके से हमारी स्टोरी चल रही थी। तो दोस्तों फिर जब कंपनी यहाँ पर 1991 में सेटअप हो गई, तो अब कुछ कंपनी क्या करेंगी, अच्छा परफॉर्म करेंगी, तो वो कंटिन्यू करती रहेंगी सस्टेनेंस तरीके से। लेकिन कुछ ऐसी कंपनी होगी वीक, जो बिल्कुल बर्बाद हो चुकी है, या तो उनको रिवाइव करा जाएगा या फिर क्या करा जाएगा, उसको बेक बाक के जहाँ से उसने पैसे लिए हैं उसके पैसों को चुकाया जाएगा। तो ये उस एग्जिट पॉलिसी के बारे में बात कर रहा है कि कंपनी 1991 में सेटअप हो गई, उसके बाद कंपनी की हालत ख़राब हो गई, तो इंडिया में क्या एग्जिट पॉलिसी है, क्या इसका इम्पैक्ट पड़ेगा, वो इसके बारे में बताया गया। फिर NCLT, NCLAT, IBC, insolvency and bankruptcy code क्या है, insolvency bankruptcy में डिफरेंस क्या देखने को मिलता, अमेंडमेंट करा जाता है 2021 में। फिर क्या डिफरेंस है माइक्रो, स्मॉल और मीडियम कंपनी के अंदर में, ठीक है। लेबर से रिलेटेड क्या डिलेमा आता है, सेक्टर्स नीडिंग प्रोटेक्शन वगैरह यहाँ पर ये बताया गया। फिर यहाँ पर ओल्ड पेंशन स्कीम और न्यू पेंशन स्कीम के बारे में बताया गया है। फिर दोस्तों यहाँ पर क्या है, लेबर लॉ रिफॉर्म्स के बारे में बताया गया कि कैसे 2019 में लेबर रिफॉर्म्स लाए गए थे, कि कोड ऑन वेजेस 2019 में पाँच चार चार कोडों को रिप्लेस करा गया था। फिर उसके बाद में कोड ऑन सोशल सिक्योरिटी वगैरह यहाँ पर प्रोवाइड करा गया, गिग इकोनॉमी के बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो दोस्तों ये सारा का सारा क्या है, हम इसके बारे में देखने वाले हैं। फिर चाइना से हम क्या कैसे सीख सकते हैं, ये इतना बड़ा और बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। तो दोस्तों यहाँ से नोट्स की फॉर्म में स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले आता है एग्जिट पॉलिसी, है ना। आपको पता लग गया 1991 में कंपनी सेटअप होती है इंडिया में। फिर कुछ कंपनी क्या करती है, बहुत अच्छा परफॉर्म करती है, जैसे जियो, अंबानी की रिलायंस, है ना, धीरे धीरे H D F C bank वगैरह आते हैं, ये तो, तो अच्छा परफॉर्म करते हैं, आज भी ये टिकी हुई है। लेकिन कुछ दोस्तों कंपनी बहुत ज़्यादा बेकार हो जाती है, जिनकी हालत शट डाउन, पूरी बंद तरीके से बंद कर दो या फिर उसको क्या करो, ऑपरेशन को कम से कम कर दो। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है, एग्जिट पॉलिसी किसी देश में होएगी तो वो कंपनी आराम से क्या कर सकती है, लीव कर सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर यानी कि उसके पास में फ्रीडम होती है एग्जिट करने के लिए, अगर उसकी कंपनी अनप्रॉफिटेबल है। और लेकिन दोस्तों इंडिया में क्या है, कोई भी एग्जिट पॉलिसी ही नहीं है, तो कंपनी तो सेटअप हो गई इंडिया में, लेकिन अब एग्जिट पॉलिसी नहीं है। तो यहाँ पर ये लफड़ा देखने को मिलता है एग्जिट पॉलिसी। अब सपोज करो इस कंपनी ने उधार लिए 100 करोड़ रुपए, तो दोस्तों जब 100 करोड़ रुपए इसने लिए तो ये चुकाने भी तो पड़ेंगे। तो दोस्तों अब यहाँ पर काम आता है एनसीएलटी यानी कि नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल। ये क्या करेगा, ये उन कंपनी को, उन कंपनी के केसेस को देखेगा, या तो जो कंपनी बर्बाद हो चुकी है, या तो वो बर्बाद होने की वजह से वो कम्प्लीटली बंद हो जाएगी, या फिर उसको क्या करना पड़ेगा, रिवाइव करेंगे, दोबारा से जिंदा करेंगे। तो इसका काम है एनसीएलटी का। जब भी यहाँ पर एनसीएलटी में केस फाइल करा जाएगा उस कंपनी को रिवाइव करने के लिए या फिर क्लोज करने के लिए, तो 2 साल के अंदर अंदर पूरा क्या करना पड़ेगा, इस प्रोसेस को कंप्लीट करना पड़ेगा। फिर अगर कोई इस फै-, इसके फैसले से खुश नहीं है तो वो अपील कर सकता है एनसीएलएटी में, यानी कि national company law appellate tribunal. NCLT के फैसले को चुनौती दी जा सकती है एनसीएलएटी, और इसको बनाया गया है कंपनीज एक्ट 2013 के तहत में। यहाँ पर अपील एनसीएलटी की ऊपर से कराई जा सकती है। अब देखो दोस्तों, बहुत सारी कंपनीज है पैसा वगैरह लेती है, तो यहाँ पर क्या करते हैं दोस्तों, टाइम बहुत ज़्यादा लगता था इनको रिकवर करने के लिए, या फिर जिससे, जिसने, जिससे पैसा लिया है उसको पैसा चुकाने में बहुत साल लगते थे, जैसे 5 साल 10 साल। तो सरकार ने सोचा कि हम एक नया कानून लाते हैं, ठीक है। तो 2016 में सरकार नया कानून लाती है ibc एक्ट, इसका नाम होता है insolvency and bankruptcy code. सरकार ने बोला हम with in a limited time frame में क्या करेंगे दोस्तों, जो भी बैंकरप्ट हो चुका है यानी कि पैसे को निकालेंगे, इनसे निकालेंगे। तो दोस्तों पार्लियामेंट 2016 में कानून बना देता है ibc. तो यहाँ पर 255 सेक्शन और 11 शेड्यूल है। तो दोस्तों ये इस बार इंपॉर्टेंट इसलिए है सेक्शन और शेड्यूल, क्योंकि यूपीएससी में लास्ट ईयर प्रीलिम्स में पूछा गया था कि कौन से कानून में कितने सेक्शन और कितने शेड्यूल है, तो यहाँ पर ये बता दिया। तो इसका काम क्या है, insolvency को रिजॉल्व करेगा। तो अभी हम देखेंगे इंसॉल्वेंट और बैंकरप्ट में क्या डिफरेंस देखने को मिलता है। तो दोस्तों अगर इंडिया में कोई भी बैड लोन की समस्या है उसको ये टैकल करेगा। टाइम बाउंड प्रोसेस में Insolvency को ठीक करेगा। अब देखो डेटर एंड क्रेडिटर, यानी कि किसी ने पैसा दिया है उसको बोलेंगे एक तरीके से क्रेडिटर। दूसरा है डेटर जिसने कर्जा लिया है। तो दोस्तों दोनों ही क्या कर सकते हैं, अगर पैसा फंस जाता है कंपनी बर्बाद हो सकती है, तो दोस्तों दोनों ही स्टार्ट कर सकते हैं insolvency का प्रोसेस। तो अब यहाँ पर देखो पूरा का पूरा जो insolvency है ना वो कंप्लीट 180 दिन यानी कि छः महीने के अंदर में क्या है रिजॉल्व करना होगा। तो ये डेडलाइन क्या है एक्सटेंड भी करी जा सकती है वो केसेस के बेसिस पर। अब यहाँ पर देखो जो छोटी कंपनीज है जिनका टर्नओवर दोस्तों एक करोड़ का है, तो वहाँ पर insolvency नब्बे दिनों में कंप्लीट करी जाएगी। अब सपोज करो किन्हीं कारणवश नब्बे दिन में नहीं हो सकती तो डेडलाइन पैंतालीस दिनों के लिए एक्सटेंड करी जा सकती है। तो दोस्तों यहाँ पर ये देखने को मिलता है। 2016 में कंपनी ये ले आई, फिर दोस्तों 2019 के एंड में कह लो या फिर 20 की स्टार्टिंग में कह लो, 2019-20 में दोस्तों कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आ जाता है। पेंडेमिक की वजह से आप ऐसे समझो सरकार ने कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स दिए थे इंडिया में कंपनी जो एमएसएमई है।